कि खुशी के चकर में थोड़ा नाज लेते हैं क्या बोलते हो तो तो गाइस इस टाइम में हूँ सार्चु पे तो यहां से काफी टफ रोड 22 मोड आने वाला है जैसे कि आप लोग को पता है किसी किसी को नहीं पता होगा 22 मोड यानि 14-15 किलोमेटर का टफ रोड होगा खड़ी चड़ाई 22 मोड आएगा ठीक है काफी टफ होने वाला हूं तो मैं वह फेस करने वाला हूं आज तो उससे पहले ना यह लगाते हैं लदाक का सबसे फैबरेट ठीक होम माने पे में होम तो यह लगाते हैं उसके बाद और यहां पर oxygen की कमी है और पिछे काफी बड़ा नदी है और पूरा dry mountain है मतलब देख सकते हो अब देख सकते हो लदाक आने के लिए क्या क्या करना पड़ता है कहां से गुजरना पड़ता है तो पिछे का location कुछ ऐसा है काफी बड़ा नदी है यह I think सुखा हुआ भी और पूरा dry mountain है और तो यह रश्ता जाता है सीधा लेग की तरफ तो गाइस यहां से 21 लूप से स्टार्ट है तो कि आप देख सकते हो ते रहा है यहां से सांसे से फीट है और चार जाब दोसो एक मिटर है और देख सकते हो यहां से है कर दिया है तो चलते हैं यहां से काफी टाफ होने वड़ा यह रोड और यह फेस में करना चाता था और मेरे को मिल रहा है तो I will face it और में पांग पहुंच के रहूंगा जो कि यहां से 50 किलिमेटर है तो अल्रेडी मैंने 25 किलिमेटर कर दिया है तो अभी मैं नीचे रोड से आया हूं तो अभी मेरे को जाना है उपर जैसे का आप लोग देख पा रहे हूं दूर दूर गाड़ियां वह रहा गाड़ियां देह जा रहा है गाड़ियां अपर पर जाना मेरेको चलते हैं तो पूर्ण लोगेसिन भी दिखाते देख आपको जैसे का आप लोग देख पा रहे हैं यह नीचे वाला रस्ता में चड़के आ रहा हूं ठीक है तो काफी चड़ चुका हूं है काफी मोड आचुका हूं और आगी भी ऐसे ही मोड है बहुत हुच्चा जाना है वह उपर रहां बस एक चली ना आप ही मैं पता क्या फेस कर रहा हूं सही किया के साइकल पर मज़ा आ गया तो मैं आपने आपको आपने आपसे भी चैलेंज था ए ठीक है तो लगता है मैं कंप्लिट कर दूंगा ऐसा कोई डी मोटिवेड ही या म मेरे को नर्वशनेस नहीं हो रहा है बस कर दूंगा में इस इजी फॉर मी इस से खड़ी चड़ा मिलता तो अच्छा रहता मेरे को तो चलते हैं चलते उपर हां ठकावट जरूर होता है लेकिन मैंड में एक चीज़ रहता है कि वह गीबब नहीं करना है और वापस नहीं ज अब है इतना उपर पहुंचा हूं तो यह बहुत चल रही है और अभी में यहां से आया देख सकते हो काफी नीचे रस्ता है और यह पहाड के बिल्कुल बराबर आचुगा हूं मैं ठीक है काफी टफ है लेकिन नामप्किन नहीं है तो चलो फेर उपर चलते हैं वहाँ फाइनली टर्ण ट्वंटीवां लोग्स ओर फॉर दाउशन शिक्सहंड़ सिक्टी सेवन मीटर तो आपी मैं 15302 के फीट में हूं तो आलमस्ट मैंने जितने भी टन से कंप्लीट करती है ओनली फॉर आवर्स मैं तो आप वहाँ ट्वंटीवां लूप्स कंप्लीट इन फोर आवर्स तो मजा गया खुशी के चकर में थोड़ा नाच लेते हैं क्या बोलते हो तो मैं आया हूं बिल्कूल नीचे से काफी टाइम लग गया काफी थकावड भी वही पानी भी खतम हो गया थोड़ा सा बचा ह है लेकिन इसको कंप्लीट करने की खुशी मैं ओ भाई तुबारा हूंगा मैं अमेजिंग फिलिंग यार इतने खुशी बाइशाब ओ इतने सारे टर्न है ना बाइशाब सिर्टुखने लग जाता है और इतने ठंडी हवा चल रही है फिर भी ओ भाई खुद को मोटिवेट करना और मेंटली स्ट्रेंग होना काफी मुस्किल है और मैंने यह कर रहा तो आपने आपको काफी खुशी हो रहा है और काफी मजा भी आ रहा है तो चलते हैं फिर उपर की तरफ अभी थोड़ा से रहता तस 15 किलिमेंटर वह भी कर लेते हैं क्या जाता है ना तो फिर चलो करो पासा कि एंधननने रहा हैं पासा प्रफ वोड़ आनन यूमान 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 आपको काफ।